नेहरू कप का संबंध फुटबॉल से, इसे भी ध्यान रखना है। तो आप कमेंट में बताइएगा नेहरू ट्रॉफी का संबंध किससे है। नेहरू कप का संबंध तो फुटबॉल से है, परंतु नेहरू ट्रॉफी का संबंध किस खेल से या किस स्पोर्ट से है, ये बताइएगा। जय हिंद। Study basera के नए वीडियो में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो अगर पसंद आता है तो वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर करते चलिएगा, अपने स्टडी ग्रुप में, अपने फ्रेंड रिलेटिव के साथ जरूर शेयर भी करते चलिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का important session, important current affairs का पहला प्रश्न है, प्रधानमंत्री किसान मानधन योजना की शुरुआत कब हुई थी? तो 12 सितंबर 2019 में इसकी शुरुआत हुई थी। कहाँ से? तो रांची झारखंड से। रांची झारखंड से इसकी शुरुआत की गई थी। प्रधानमंत्री मानधन योजना, नाम को ध्यान से पढ़िएगा, अभी मैं इसके बारे और भी बताऊंगा, इससे कनेक्टेड प्रश्न। ये छोटे किसानों के उद्देश्य, उद्देश्य क्या था इसको शुरू करने का? तो छोटे किसान और सीमांत किसान यानी कि मार्जिनल किसान फार्मर, छोटे किसान में कैटेगरी में किनको रखा गया था? तो छोटे किसान, छोटे किसान जिनकी भूमि 2 हेक्टेयर या फिर 2 हेक्टेयर यानी कि 5 एकड़ ज़मीन है, उनको छोटे किसान की कैटेगरी में रखा गया है। सीमांत किसान उसे कहते हैं, सीमांत किसान ऐसे किसान हैं जिनके पास एक हे-, एक हेक्टेयर या फिर 2.5 एकड़ भूमि है, ऐसे किसान को सीमांत किसान कहा जाता है। इनको प्रधानमंत्री किसान सम-, किसान मानधन योजना के तहत अगर उनकी उम्र, ऐसे किसान की उम्र जिनकी उम्र 60 वर्ष हो गई है, जो छोटे किसान और सीमांत किसान हैं उनकी उम्र 60 वर्ष हो गई है, तो साठ, 60 वर्ष उम्र होने के बाद इन्हें 3000 रुपया प्रति माह दिया जाएगा केंद्र सरकार द्वारा। 3000 रुपया प्रति माह पेंशन के रूप में दिया जाएगा। उसी तरह से और एक शुरू की गई थी प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना। इसकी शुरुआत 24 फरवरी 2019 में गोरखपुर यूपी से की गई थी। 2019 में यूपी से, गोरखपुर यूपी से इसकी शुरुआत की गई थी। पीएम किसान के शॉर्ट में कहते हैं पीएम किसान, के I S A N, short में इसे पीएम किसान, और प्रधानमंत्री किसान मानधन योजना का शॉर्ट में पीएम के एम वाई, किसान मानधन योजना, ये शॉर्ट फॉर्म इसका है, किसान मानधन योजना का। तो हम लोग बात कर रहे हैं प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना की। इसकी शुरुआत 24 फरवरी 2019 को की गई थी। इसके तहत भी वही कैटेगरी वही है, छोटे किसान की कैटेगरी वही है, सीमांत किसान को भी उसी कैटेगरी में रखा, रखा गया है। इसके अंतर्गत क्या होगा, किसान सम्मान निधि योजना के तहत छः हज़ार रुपये, छः हज़ार रुपये प्रति, प्रति साल, यहाँ प्रति वर्ष की बात की जाए, छः हज़ार रुपये प्रति वर्ष दिए जाते हैं, जो कि 3 किस्तों में दिए जाते हैं, 3 किस्तों में दिए जाते हैं। 3 किस्तों में 4-4 महीने में दो दो हज़ार रुपये करके किसानों के खाते में डायरेक्ट ट्रांसफ़र किए जाते हैं केंद्र सरकार द्वारा। ये किसान सम्मान निधि योजना है, प्रधानमंत्री किसान सम्मान योजना। इस क्वेश्चन को मैंने क्यों लिया है, क्योंकि अभी उड़ीसा सरकार ने, अभी मुख्यमंत्री किसान योजना शुरू की गई है। मुख्यमंत्री किसान योजना शुरू की गई। इसके अंतर्गत भी कैटेगरी वही है कि छोटे किसान और सीमांत किसान की जो कैटेगरी वही है। अगर जो किसान, उड़ीसा के जो किसान प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना, किस प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना यानी कि सेकेंड पॉइंट है, जो सेकेंड पॉइंट है, ये प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना का लाभ नहीं ले रहे हैं, वहाँ रजिस्टर वो नहीं है, तो इस योजना का लाभ ले सकते हैं। मुख्यमंत्री किसान योजना का लाभ ले सकते हैं। इसके तहत किसानों को, उड़ीसा के किसानों को चार हज़ार रुपये प्रदान की जाएगी, छोटे किसान और सीमांत किसानों को चार हज़ार रुपये प्रदान की जाएगी। और जो लैंडलेस फार्मर है, जिनके पास भूमिहीन किसान है, जिनके पास ज़मीन नहीं है परंतु दूसरे की ज़मीन लेकर वो किसान खेती करते हैं, तो ऐसे किसानों को बारह हज़ार पाँच सौ रुपये सहायता राशि प्रदान की जाएगी। ये उड़ीसा सरकार द्वारा शुरू किया गया है। तो कनेक्टेड प्रश्न था, इसलिए यह इंपॉर्टेंट बन जाता है। नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है प्रधानमंत्री संपदा योजना, प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना। इसकी शुरुआत की गई थी 10 सितंबर 2020 में। 10 सितंबर 2020 में इसकी शुरुआत की गई थी और यह पाँच वर्ष के लिए इसको लागू किया गया था। पाँच वर्ष के लिए सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में इसे शुरू किया गया था। और यह कब तक चलेगा? तो वित्त वर्ष 2024-2025, वित्त वर्ष से 2024 और 2025 के बीच यह लागू रहेगा। और इसको चालू क्यों किया गया था, स्टार्ट क्यों किया गया था? तो ब्लू इकोनॉमी को बढ़ावा देने के लिए। ब्लू इकोनॉमी यानी कि मछली व्यवसाय, जो जलीय व्यवसाय है, मछली व्यवसाय को प्रोत्साहित करने के लिए प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना की शुरुआत की गई थी। पाँच वर्ष के लिए, इसे ध्यान रखिए कितने वर्ष के लिए चालू किया गया, लागू किया गया था पाँच वर्ष के लिए। शुरुआत कब की गई थी? दस सितंबर 2020 में। कब तक है? वित्त वर्ष 2024 से 2025। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। पॉइंट है अभी वर्तमान में छः एडिशनल सॉलिसिटर जनरल यानी कि छः अतिरिक्त सॉलिसिटर जनरल की नियुक्ति हुई है, छः। तो सॉलिसिटर जनरल कौन है? तो उसके पहले हम समझ लेते हैं अटॉर्नी जनरल। अटॉर्नी जनरल होते हैं एक भारत में, अटॉर्नी जनरल की सहायता के लिए होते हैं सॉलिसिटर जनरल, और सॉलिसिटर जनरल की सहायता के लिए होते हैं एडिशनल सॉलिसिटर जनरल। तो वर्तमान में सॉलिसिटर जनरल है आर वेंकट रमनी, जैसे भारत का वकील, भारत सरकार का वकील होता है। सॉलिस अटॉर्नी जनरल कौन होता है? भारत सरकार का वकील होता है, जिसे हिंदी में महान्यायवादी कहते हैं। तो ये वर्तमान में महान्यायवादी कौन है? आर वेंकट रमनी। और सॉलिसिटर जनरल कौन है? तो तुषार मेहता है सॉलिसिटर जनरल। और छः अतिरिक्त अतिरिक्त सॉलिसिटर जनरल की नियुक्ति की गई है, जिनका कार्यकाल सॉलिसिटर जनरल का कार्यकाल तीन वर्ष के लिए होता है। और अटॉर्नी जनरल की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है, इसे भी ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है चौवनवीं जीएसटी परिषद की बैठक हुई है अभी, इसकी अध्यक्षता किसकी अध्यक्षता में? तो वित्त मंत्री की अध्यक्षता, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जी की अध्यक्षता में। और जीएसटी को भारत में संविधान के में 101वां संविधान संशोधन करके, 101वां संविधान संशोधन करके 1 जुलाई 2017 में लागू किया गया था। दो एक जुलाई 2017 में उस समय जो वित्त मंत्री थे अरुण जेटली थे, अरुण जेटली वित्त मंत्री थे, उनके द्वारा 2017 में जीएसटी को लागू किया था। जीएसटी का फुल फॉर्म होता है goods service tax, goods service tax. तो इस बार जो बैठक हुई इसमें कौन कौन सा निर्णय लिया गया है, इसमें निर्णय लिया गया, ये मैंने यहाँ लिख दिया, इसके बारे में डिस्क्राइब कर दे रहा हूँ। तो पहला है इंश्योरेंस पर 18% जीएसटी लगती है। इंश्योरेंस लेने पर अठारह प्रतिशत, अठारह परसेंट जीएसटी लगती है। इसकी समीक्षा के लिए एक ग्रुप ऑफ मिनिस्टर का गठन किया गया है, एक कमेटी बनाई गई है, ग्रुप ऑफ मिनिस्टर का कमेटी का गठन किया गया है। और यह कमेटी काम करेगी कि इंश्योरेंस पर 18% जीएसटी लगनी है, इसकी समीक्षा करेगी यह, यह बैठ यह कमेटी और इसे बताएगी रिपोर्ट। इसको रिपोर्ट कब तक देना है, तो अक्टूबर 2024 तक इस कमेटी को रिपोर्ट देना है कि इंश्योरेंस पर 18% जीएसटी होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए। इसकी समीक्षा करके रिपोर्ट को प्रस्तुत करना है अक्टूबर 2024 तक। इसी, इसी वर्ष 2024 में ही अक्टूबर महीने में इसे रिपोर्ट प्रस्तुत करना है। दूसरा है कैंसर की दवा पर 12% से घटाकर 5% जीएसटी कर दी गई है। सॉल्टी जो नमकीन खाद्य पदार्थ हैं और कुछ टेस्टी फूड हैं उन पर भी जीएसटी को घटाकर 18% से 12% कर दिया गया है। हेलीकॉप्टर से तीर्थ यात्रा के लिए 18% से 5 वर्ष घटा दिया गया, इसे भी घटा दिया गया है। परंतु कार की सीट पर, कार की जो सीट होती है उस पर 28% जीएसटी कर दिया गया है। जीएसटी का स्लैब क्या, क्या होता है, जीएसटी कितने स्लैब के होते हैं, तो 5 स्लैब में होते हैं, इसे भी ध्यान रखिएगा। कितने स्लैब में? 5 स्लैब होते हैं जीएसटी के, zero percent, five percent, twelve percent, eighteen percent, twenty eight percent. इस तरह के 5 स्लैब हैं जीएसटी के। तो कितने स्लैब? 5 स्लैब। कौन कौन सी, ये भी ध्यान रखिएगा, प्रश्न बन सकता है कौन सा स्लैब, कौन सा जो परसेंट जीएसटी में नहीं होता है, कौन सा स्लैब जीएसटी में नहीं है और कितने स्लैब के होते हैं, इस तरह से प्रश्न बन सकते हैं। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है inter continental cup 2024। Inter continental cup 2024 का आयोजन कहाँ हुआ है? तो भारत में तेलंगाना हैदराबाद में हुआ है। हैदराबाद के जीएमसी बालयोगी गाचीबोवली स्टेडियम में हुआ है। तो इंटर कॉन्टिनेंटल कप का संबंध किससे है? सबसे पहले तो ये प्रश्न ये बनेगा। तो फुटबॉल से संबंध है, पुरुष फुटबॉल से इस संबंध। इंटर कॉन्टिनेंटल कप 2024 का संबंध, तो पुरुष फुटबॉल 2024 का आयोजन जीएमसी बालयोगी गोचीबाउली स्टेडियम में हुआ है और इसे पहले नेहरू कप कहा जाता था। पहले इसे नेहरू कप कहा जाता था, परंतु 2018 में इसका नाम बदल करके इंटर कॉन्टिनेंटल कप कर दिया गया है 2018 में। नेहरू कप का संबंध फुटबॉल से, इसे भी ध्यान रखना है। तो आप कमेंट में बताइएगा नेहरू ट्रॉफी का संबंध किससे है। नेहरू कप का संबंध तो फुटबॉल से है, परंतु नेहरू ट्रॉफी का संबंध किस खेल से या किस स्पोर्ट से है, ये बताइएगा। तो इंटर कॉन्टिनेंटल कप 2024 ये चौथा एडिशन था। इसको किसने जीता है? तो सीरिया टीम ने जीता है। सीरिया की टीम ने यह कप जीत लिया है। किसे हराया है? तो भारत, इंडिया को हरा दिया है। तीन टीमों का यह टूर्नामेंट हुआ था, इंडिया, सीरिया और मॉरिशस। तीन टीमों में सीरिया ने विजेता बन गई है 2024 की। इसका आयोजन अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ द्वारा आयोजन किया गया था। तेलंगाना के, तेलंगाना हैदराबाद, हैदराबाद में इसका आयोजन किया गया था। कौन सा स्टेडियम? तो जीएमसी बालयोगी गोची बाउली स्टेडियम में इसका आयोजन किया गया था। तो चलिए, इंपॉर्टेंट था। नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है सीताराम येचुरी, येचुरी, सीताराम येचुरी जो सीपीआईएम यानी कि सीपीआई मार्क्स, मार्क्सवादी, मार्क्सिस्ट के ये महासचिव थे, इनका निधन हो गया है। कब निधन हुआ है? तो इनका निधन हुआ है दिल्ली के एम्स हॉस्पिटल में 12 सितंबर 2024 को। 12 सितंबर 2024 में अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान दिल्ली में AIIMS, A I M S, AIIMS में इनका निधन हो गया है। 12 सितंबर 2024 को इनका निधन हो गया बहत्तर वर्ष की उम्र में। इनका जन्म 12 अगस्त, 12 अगस्त उन्नीस सौ बावन में हुआ था। 12 अगस्त 1952 में इनका सीपीआईएम के महासचिव थे, ये सीपीआईएम के महासचिव थे। और इनका जो शरीर है, शव है, डेड बॉडी है, तो इनके परिवार के लोगों ने एम्स को यानी कि अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान दिल्ली को दान कर दिया है। इनके डेड बॉडी को दान कर दिया गया है। परिवार द्वारा रिसर्च और पढ़ाई के लिए उनके शरीर को, डेड बॉडी को दान कर दिया गया है। तो अब यह इसके स्टडी, इसकी बॉडी पर जो नए छात्र हैं, मेडिकल के स्टूडेंट हैं एम्स के, वो स्टडी करेंगे, जो दान कर दिया गया। समझ लिया हम लोगों ने, दान कर दिया, भी ध्यान रखिएगा। कब निधन हुआ है? तो 12 सितंबर 2024 दिल्ली में इनका निधन होगा, बहत्तर वर्ष की एज में। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है ईस्टर्न ब्रिज 2024। यह युद्ध सेना अभ्यास है, वायु सेना अभ्यास है, भारत और ओमान देश का। भारत और भारत और ओमान देश की वायु सेना का यह अभ्यास है। नाम क्या है? ईस्टर्न ब्रिज अभ्यास। यह कहाँ हो रहा है? मसीरा एयरफोर्स बेस ओमान में। मसीरा एयरफोर्स बेस ओमान में हो रहा है। 11 सितंबर से 22 सितंबर 2024 तक यह चलेगा। 11 से 22 सितंबर 2024 तक यह चलेगा।
उसी तरह से दूसरा है भारत ओमान के बीच अल नजा थल सेना अभ्यास है। थल सेना अभ्यास है, यह 13 सितंबर से 26 सितंबर 2024 तक यह चलेगा। भारत ओमान के बीच यह थल सेना अभ्यास है। कहाँ होगा? कहाँ होगा ये? आज से स्टार्ट होगा। सलाला ओमान में ही होगा। सलाला ओमान का यह स्थान है, ये ओमान में ही होगा। उसी तरह से भारत ओमान के बीच नौसेना अभ्यास भी होता है, जिसका नाम है नसीम अल बह। नसीम अल बह नौसेना अभ्यास है भारत ओमान के बीच। यह आयोजन 19 नवंबर, इसी साल 19 नवंबर से 24 नवंबर के बीच, 24 नवंबर के बीच 2024 में ओमान के समुद्री तट पर किया जाएगा। ओमान की राजधानी क्या है? मस्कट है। ओमान की मुद्रा ओमानी रियाल है। ओमानी रियाल यहाँ की मुद्रा है। तो हम लोग देख लिया भारत और ओमान के बीच जो वायुसेना अभ्यास है, ईस्टर्न ब्रिज है और थल सेना अभ्यास है, अल नजा है और नौसेना अभ्यास है, नसीम अल बह है इसका नाम है। भारत और ओमान की सेनाओं के बीच तीनों अभ्यास हम लोगों ने यहाँ अभ्यास, इसका प्रैक्टिस हम लोगों ने कर लिया है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, स्वस्थ रहें, मस्त रहें, धन्यवाद, जय हिंद।